नमस्कार दोस्तों, आप में से बहुत सारे बच्चे कमेंट कर रहे थे, सर ssc gd के लिए हमें हाइट और वेट के रेशियो का एक चार्ट आप प्रोवाइड करवा दीजिए। सो आज की इस वीडियो के अंदर हम ऐसे ही एक चार्ट पर डिस्कस करेंगे जिसमें आपको पता लगेगा कि आपकी हाइट के अकॉर्डिंग आपका वेट कितना होना चाहिए। एक्चुअल में जब आप ssc gd का मेडिकल देने जाओगे तब आपके वेट का क्या वहां पर वेटेज होता है, कैसे आपका वेट चेक किया जाता है, उसके ऊपर भी मैं आपको वीडियो के एंड में बताऊंगा। तो चलिए बिना किसी देरी के सबसे पहले चार्ट को देखते हैं, उसके बाद ssc gd के मेडिकल में आपके वेट का क्या वहां पर वेटेज रहेगा उसके ऊपर भी बात करेंगे। सो सबसे पहले अगर हम चार्ट की बात करें तो हम यहां पर बात करेंगे फीमेल्स का। फीमेल्स की यहां पर हाइट मैंने 147 से लेकर 6 फीट तक 183 सेंटीमीटर तक यहां पर ली है। तो अब यहां पर 147 के कुछ रिलैक्सेशन जो आपको हाइट में मिलते हैं उनके हाइट जो है 147 तक आ जाती है। तो 147 से 183 तक का हाइट के अकॉर्डिंग रेशियो कितना होगा वो यहां पर अब हम चेक करने वाले हैं। तो सबसे पहले अगर हम बात करें 147 सेंटीमीटर अगर किसी फीमेल की हाइट है तो उसका जो वजन है वो 36 से 45 के बीच में होना चाहिए किलो के, या तो वो छत्तीस किलो की हो, 38, 39, 40, 45 तक का उनके बीच में, या दोनों के एंड पॉइंट्स पर आपका कितना भी वजन हो, बस आपका 36 से 45 के बीच में जो वजन है वो होना चाहिए। ठीक है, अगर मैं बात करूं 150 का तो 39 से 48 केजी के बीच में आपका वजन होना चाहिए। अगर बात करते हैं एक सौ बावन सेंटीमीटर का तो आपके पास 41 से लेकर 50 केजी तक का। अगर बात करें 155 सेंटीमीटर का तो 43 से लेकर तिरपन केजी तक आपका वेट होना चाहिए। बात करें अगर एक सौ सत्तावन सेंटीमीटर का तो 45 से लेकर 55 केजी तक का आपका वेट होना चाहिए। बात करें अगर 160 सेंटीमीटर का तो 160 के अंदर आपका 47 से लेकर अट्ठावन केजी तक आपका वेट होना चाहिए। अगर एक सेंटीमीटर की यहां पर अगर हम बात करते हैं तो एक सेंटीमीटर के अकॉर्डिंग आपका 49 से 60 केजी के बीच में आपका वजन यहां पर होना चाहिए। अगर आपकी हाइट है 165 सेंटीमीटर तो आपकी जो हाइट के अकॉर्डिंग आपका वजन होना चाहिए इक्यावन से लेकर आपका तिरसठ केजी तक। और अगर आपकी हाइट है एक सौ अड़सठ सेंटीमीटर तो यहां पर आपकी हाइट, आपके हाइट के अकॉर्डिंग तिरपन से आपका अड़सठ केजी तक आपका जो वजन है वो होना चाहिए। ठीक है भाई, अगर यहां पर, अ, तिरपन से पैंसठ केजी तक, ठीक है। अगर हम यहां पर बात करें आपके वजन, अगर आपकी हाइट 170 सेंटीमीटर है तो आपकी यहां पर 55 से अड़सठ केजी तक आपका जो वजन है वो होना चाहिए। अगर 173 सेंटीमीटर आपकी हाइट है तो सत्तावन से 70 केजी तक आपका वेट होना चाहिए। 175 पर आपका 59 से 73 केजी तक का।
अगर 178 हाइट आपकी है तो आपका इकसठ से पिचहत्तर केजी के वेट का, 180 है तो 64 से 78 केजी और 183 है तो 65 से 80 केजी, ठीक है, इसके बीच में आपका वेट होना चाहिए। तो फीमेल्स की हाइट 147 सेंटीमीटर से 183 तक कितनी भी हो, इसके अकॉर्डिंग आपका जो वेट है किलो में इतना होना चाहिए। एक सौ सैंतालीस का 36 से 45, उसके बाद आप अपना देख सकते हो इन्हीं के बीच में आपका जो वेट है वो यहां पर होना चाहिए, ठीक है। अब ये तो था फीमेल्स की। एक बार बात करें अगर मेल्स की, तो चलिए एक बार फटाफट मेल्स का और देख लेते हैं, उसके बाद बात करेंगे कि मेडिकल के अंदर आपका जो वजन है वो कैसे चेक किया जाएगा और क्या मेडिकल का इंपैक्ट आपके मेडिकल का पॉइंट बनाने में पड़ता है या नहीं पड़ता है। अगर मेल्स की यहां पर अगर हम बात करते हैं तो मेल्स की हाइट यहां पर आफ्टर रिलैक्सेशन के बाद हमने ली है जो है एक सौ सत्तावन सेंटीमीटर से लेकर एक सौ तिरासी, मतलब 6 फुट तक हमने यहां पर इनकी हाइट ली है, 5 फुट 2 इंच से लेकर आपकी छह फुट तक की, ठीक है। तो चलिए एक बार वेट देखते हैं। अगर आपकी हाइट एक सौ सत्तावन सेंटीमीटर से मेल्स की, तो आपका जो वजन होना चाहिए वो 48 से 60 किलो के बीच में होना चाहिए, ठीक है। अगर हम बात करते हैं 160 सेंटीमीटर की, तो आपका इक्यावन से बासठ किलो के बीच में होना चाहिए। अगर हम बात करते हैं एक सौ तिरसठ, तो आपका जो वजन है वो तिरपन से पैंसठ के बीच में होना चाहिए, ठीक है। अगर आपकी हाइट है एक सौ पैंसठ सेंटीमीटर, तो आपकी छप्पन से लेकर आपका अड़सठ किलो के बीच में आपका वजन होना चाहिए। और अगर आपकी हाइट है एक सौ अड़सठ सेंटीमीटर, तो आपकी अट्ठावन किलो से लेकर इकहत्तर किलो के बीच में आपका वजन होना चाहिए। अगर हम बात करें अगर आपकी हाइट है 170 सेंटीमीटर, तो यहां पर आपकी हाइट के अकॉर्डिंग आपका 60 से लेकर चौहत्तर केजी तक आपका वजन होना चाहिए। अगर आपकी हाइट है एक सौ तिहत्तर सेंटीमीटर, तो आपकी तिरसठ से लेकर आपकी सतहत्तर इतना आपका वेट इनके बीच में होना चाहिए। अगर आपकी हाइट है 175 सेंटीमीटर, तो आपका जो वेट है वो पैंसठ किलो से 80 किलो के बीच में होना चाहिए। और अगर आपकी हाइट है एक सौ अठहत्तर सेंटीमीटर, तो आपका जो वजन है वो अड़सठ से तिरासी किलो के बीच में होना चाहिए। और अगर आपका वेट, अगर आपकी हाइट है 180 सेंटीमीटर, तो जो आपका वेट है वो 70 से छियासी किलो के बीच में। और अगर आप 6 फुट आपकी हाइट है एक सौ तिरासी सेंटीमीटर, तो बहत्तर से 89 केजी के बीच में आपका वजन होना चाहिए भाई। तो मेल्स का वजन इतनी इतनी रेंज के बीच में होना चाहिए, ठीक है। अब ये तो था आपका हाइट और वेट का चार्ट मेल और फीमेल का। अब आते हैं मुद्दे की बात के ऊपर कि भाई जब आपका मेडिकल करवाया जाएगा तो उसमें आपके वेट का पॉइंट आपको मिलता है या नहीं मिलता। तो यहां पर देखिए, जब आपके वहां पर हाइट जो है वो चेक हो चुकी है, ठीक है। अब जो मेडिकल में जाओगे आप, ठीक है। सो मेडिकल के अंदर जब जाओगे तो आपका 18 टू 16 से 18 बीएमआई, इससे नीचे आपका जो वजन है वो नहीं होना चाहिए। अब ये 16 टू 18 बीएमआई क्या होता है, ये बहुत ज़्यादा अंडरवेट के अंदर आता है। जैसे कि मैंने यहाँ पर बताया 48 से 60, ठीक है, ये एक नॉर्मल वेट यहाँ पर डिफाइन कर दिया 48। और आप जब मेडिकल करवाने जाते हो मान लो, ठीक है, रिलैक्सेशन लेने के बाद, और आपका जो वजन है वो मिलता है भैया बत्तीस की जो के, किलो, ठीक है, तो 32 किलो जब आपका वजन मिलेगा तो आपका बीएमआई किसके पास चला जाएगा, 16 से 18 के पास। तब वो आपको रीमेडिकल में यूं कहते हैं कि भाई वेट बढ़ाकर आप थोड़ा सा आओ, वेट को गेन करो, और उसमें भी आपको रीमेडिकल नहीं देते हैं, वो सिर्फ आपको ये बोलते हैं कि जब तक आप ट्रेनिंग तक आओ अपने वेट को थोड़ा सा इंक्रीज कर लेना, ठीक है। सो अगर 16 से 18 मतलब बिल्कुल ही आपका कम है, बिल्कुल ही 20-22 किलो के बीच में आप 30 किलो के बीच में अगर आप आते हैं तो आप अंडरवेट माने जाते हैं, अदरवाइज आपका वेट कुछ भी रहता हो उसमें आपको पॉइंट नहीं देते। लेकिन गर्ल्स के साथ एक प्रॉब्लम होती है यहाँ पर, अगर गर्ल्स, अगर फीमेल्स जो हैं, अगर जितनी भी फीमेल है, अगर वो लो वेट पे हैं, ठीक है, तो उस लो वेट की वजह से उनका जो एचबी है, वो हेमोग्लोबिन है, वो लेवल कई बार डाउन हो जाता है। और अगर हेमोग्लोबिन लेवल डाउन है तो आपको रीमेडिकल में पॉइंट मिलता है कि आप अपने जो हेमोग्लोबिन का लेवल है उसको इंक्रीज करें, ठीक है। सो आपके अगर वेट आप ठीक है, आपका ठीक ठाक है, ज़्यादा कम भी नहीं है, 20-22 किलो के आसपास भी नहीं है, और 30 35 36 के करीब में हो, लेकिन हेमोग्लोबिन कम है, तो आप आयरन वगैरह इंटेक करके एचबी को बढ़ा लो, वेट को बढ़ाने की आपको जरूरत नहीं है, ठीक है। जो लोग बहुत ज़्यादा मोटे हैं, जिनसे चला फिरा ही नहीं जा रहा, उनकी तो कहानी नहीं है, क्योंकि ऐसे लोग तो फिजिकली पास नहीं कर पाएंगे। सो जिनने भी फिजिकल पास किया, इसका मतलब उन्होंने मेहनत की, और अगर मेहनत की है तो उनका वेट बढ़ने का चांसेस ही नहीं, उनका एक आधा किलो ऊपर नीचे मिलेगा, तो उसकी यहाँ पर कोई भी घबराने की जरूरत नहीं है। ये चार्ट तो आप अपने वेट को अकॉर्डिंग रख सकते हो, बट मेडिकल के अंदर आपको जो पॉइंट है वो नहीं दिया जाता है। वेट के अंदर सिर्फ 16 बीएमआई से डाउन होता है तभी दिया जाता है, जो कि 20-25 किलो से डाउन पे अगर आपका वेट है तब होता है 16 बीएमआई, ठीक है। सो वेट के लिए किसी को घबराने की जरूरत यहां पर नहीं है, फिर भी आप अपने चार्ट के अकॉर्डिंग अपने, अपने आप को फिट रखने के लिए आप अपने वेट को मेंटेन कर सकते हैं, ठीक है। सो अभी के लिए इतना ही, थैंक यू सो मच, नमस्कार।